अपना सवार ना अवान करतो की विद्धय पिटा ने आउजित के लेला एक आठोड़ाचा फैकल्टी डेवलप्मेंट प्रोग्राम एपडिपी ओन जी सुट इन एजुकेशन, इचिंग और एक अपने डेवलप्मेंट या मदे आपन सर्वानी भग जा होबौ इचा मदे उजी सिकर ना अलेलेया नुक्तर आलेले जा गाइडलाइन्स हाए द 똑 जागा आप जाला 25 टके ओन लाईन डीचिंग कराइचा है वह 75 तके फेस टू-फेस टीचिंग कर रहे सा है आता पंचुष तके ओनलाइन टीचिंग करने साथ ही आप जाला पहले एक इन कंटेंट डिवलप करने जरूरी है तो एक इन कंटेंट डिवलप कर रहे से तो आपर गूगल क्लास्लूम चाथ रूप रहे सा गूगल चे इतर जे सूट साहेत जासा गूगल मीट आए गूगल हैंगाउट आए कि मा अज़न इतर ही जे माध्यम आएत जासा मूडल आए या सर्वांता कसा अपर आपन टीचिंग मदे मुलान ना इक इन्ट देने साथ ही कि मा ओनलाइन शिकोने साथ ही कसा करूशकू या बदल हा पूर्ण एक विग चा आउज़ीत करने तालेला है याजा मदे वित्टेबिटाचा पीजे डिपार्टमेंट ओप कॉंपूटर साइंस अन इंजिनेरिंग या विभागा तरप्पे आपूर्ण एक विग चा एक विएज़ीत के लेला है या एक विद्टीबि मदे आपला या शरूव विश्यायन वर एक्सपर्ट्स करना ट्रेनिंग मिरे रहे वर टीचिंग कसा कराए ज़ा त्या बदल आपला एचे तोन सांगने ज़हना रहे त्या मुले या संधी सा आपन पूरे-पूर फाइदा घ्योन आपले विद्ध्यार्थयान परेंत आपन 25 तक के यी कंटेंट्स की माँ 25 तक के टीचिंग कशे पोचू या बद्देर आपन स्वताला एक तैयार करने साथी हाँ FTP आहे युजी सी चा गाइदलान्स नुसार एक मैंडेटरी असले आमोले आपन सर्व शिक्षकान नी या मते भरकूर सहबा घ्यावा 31 तारके परसुन हा FTP पास तारके परेंतों 31 ते 5 जुलेग परेंत हा आउजित करने तारेला है आउनलाइन राना रहे सर्वता फ्री आहे आनि याची लिंक रेजिस्ट्रेशन ची आप लेला अपलेला स्क्रीन वर वर तसेच इतर मेडियम चा मात्यमात उन आपलेला मेडला लिंक वर क्लिक करून आपन याचात रेज आपके लिंक बिचा हरान अपलेला। बिननован क्या आपले समया स्क्रीटी фильм प्लेट यूर लि programmer लेलों क्या आपिसर क्यारनी बार लीड़ों का प्लेब मेड का जůर एंटिलां ऑलका लुरिए परून 1-week soot ॑न पैलना आपया लेम याची धन झेखान लिदमात मेर प्लेश् the tools for online teaching and the e-content development. So, I call upon all the teachers and faculties to join. This will be useful because the tools covered under this MTP are in one platform, bundled under G Suite and very well-known platform of Google. Everybody is very much familiar with Google. So, it will not be difficult for faculties and teachers to use these tools for teaching and research. You might have used or you might have attended many other FTPs, but what I found that these FTPs are covering the tools which are of varied platform, which are from open source or licensed and may be costing very high. But G Suite is not like that. G Suite in education is free. What Google has said that if the Google Suite, G Suite is used for teaching and research for non-profit purpose, then it is free. So, once again, I call upon all the faculties to join this FTP because you are learning already familiar tools and use it for online teaching, research and e-content development so that the UGC norms of at least go for 25% online teaching will be satisfied. Thank you very much. So, let's see. Let's go.